फिलीपींस के एक चर्च के बाहर हुए दो बम धमाकों में 27 लोगों की मौत हो गई, जबकि 77 से ज़्यादा घायल बताए जा रहे हैं। पहला धमाका रोमन कैथोलिक कैथेड्रल के अंदर और दूसरा बाहर हुआ। इससे सड़क पर शव बिखरे नज़र आए। राहत और बचाव कार्य जारी है। आशंका है कि मृतकों का आंकड़ा बढ़ सकता है। अभी तक किसी भी संगठन ने हमले की ज़िम्मेदारी नहीं ली है। जानकारी के मुताबिक सैन्य अधिकारियों के मुताबिक पहला धमाका चर्च के अंदर हुआ। इसके बाद आसपास भगदड़ मच गई। जैसे ही सैनिक चर्च के पास पहुँचे, ठीक उसी वक्त बाहर परिसर में भी धमाका हो गया। रविवार को मास प्रेयर के कारण आम दिनों की तुलना में बड़ी संख्या में लोग जुटे थे। पुलिस का कहना है कि अब तक मिली सूचना में 10 नागरिकों के साथ पाँच पुलिसकर्मियों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। सुरक्षा अधिकारियों ने बताया कि दूसरा धमाका तब हुआ जब पुलिस अधिकारी पहले धमाके के बाद मौके पर पहुँचे थे। फिलीपींस के राष्ट्रीय पुलिस प्रमुख ऑस्कर अल्बयाल्दे ने बताया कि मृतकों में सैनिक और नागरिक दोनों शामिल हैं। गंभीर घायलों को विमान से नज़दीक के जम्बोआंगा सिटी ले जाया गया। इन बम धमाकों के बाद रक्षा सचिव डेल्फिन लोरेंजाना ने अलर्ट जारी किया है। सभी धार्मिक और सार्वजनिक स्थानों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है।